हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे इस छोटे से शो पे जिसका नाम है short talks with nutritionist Arpit. और आज मैं लाया हूं आपके लिए दो प्रोडक्ट्स बाय KETOFUEL, जो कि काफी अच्छे प्रोडक्ट्स हैं। इनमें से मैं आपको दो प्रोडक्ट्स के रिव्यू देने वाला हूं, जिसको मैंने रिव्यू देने से पहले खुद टेस्ट किया। अगर आप Ketogenic lifestyle या पेलियो lifestyle या लो कार्ब lifestyle या एक सिंपल वे में बोलो एक हेल्दी lifestyle फॉलो कर रहे हो, तो वहां पे खास करके हमें हमारा हेल्दी फैट का इंटेक देखना रहता है। और जैसे कि मार्केट में अभी इंडिया में खास करके इन lifestyle से रिलेटेड अभी न्यू न्यू कंपनीज आ रही है, वो अपने अपने न्यू न्यू प्रोडक्ट्स निकाले। उसी तरह KETOFUEL जो कंपनी है, इसने अपने चार प्रोडक्ट्स निकाले हैं। इन चार प्रोडक्ट्स के बारे में मैं पहले आपको बताना चाहूंगा कि इनका सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है KETOFUEL ओरिजिनल। इसमें इन लोगों ने दो चीजों का मिक्सचर बना के एक पाउडर फॉर्म में पैक किया हुआ है। और ये जो मिक्सचर है ये है कोकोनट ऑयल का और एम सी टी ऑयल का, जो कि हेल्दी lifestyle, जैसे मैंने आपको बताया पेलियो lifestyle, Ketogenic lifestyle या लो कार्ब lifestyle, इनके लिए काफी बेनिफिशियल है। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आपको अगर बराबर दिखे तो, कि ये जो प्रोडक्ट है ये इन लोगों का सबसे पहला प्रोडक्ट है। आपके लिए ये प्रोडक्ट इतना आसान है कि अगर आप सपोज आपका वे प्रोटीन पाउडर पी रहे हैं या कोई भी जैसे कॉफी हो गया, वे प्रोटीन पाउडर हो गया या मिल्क शेक हो गया, अगर आप, आप उसका फैट कंटेंट बढ़ाना चाहते हैं जो कि डिजायरेबल है इन lifestyle के हिसाब से, तो आपको कुछ भी नहीं करना, बस एक स्कूप इसका लेना है KETOFUEL ओरिजिनल का और उसमें ऐड करना है। इसमें होगा ये कि पर स्कूप में आपको ten point three grams healthy fat मिल जाएगा। अब दूसरी बात करते हैं हम इनके दूसरे प्रोडक्ट की, जो है कॉफी। ये जो प्रोडक्ट है इनका, इसमें इन लोगों ने दो अलग अलग टाइप की कॉफीज निकाली है। एक है यहाँ पे मेरे पास एक इनके सैंपल है, एक है एक्सप्रेसो रोस्ट और दूसरा है कोल्ड ब्रू का आइस्ड कॉफी। ज्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों में।
एक आप गर्म पानी में डाल के एक कॉफी की तरह, नॉर्मल कॉफी की तरह यूज कर सकते हैं, और दूसरा आप अगर कोल्ड कॉफी के शौकीन हैं तो उसमें आप इसको ऐड कर सकते हैं। दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। अब इनके इंग्रेडिएंट्स की मैं बात करूं तो ये जो पर सर्विंग है, इस पर सर्विंग साइज में आपको मिल रहा है ten grams Ketofuel original. जैसे कि मैंने आपको पिंक लोगों का पहला प्रोडक्ट बताया था, तो टेन ग्राम्स में आपको फाइव ग्राम कोकोनट ऑयल और फाइव ग्राम एमसीटी ऑयल मिल रहा है। दूसरी सबसे अच्छी चीज इस प्रोडक्ट की ये है कि इसमें पर सर्विंग में आपको थ्री शॉट्स मिल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे इन लोगों ने मेंशन किया हुआ है, तीन शॉट्स मिल रहे हैं एक पर्टिकुलर सर्विंग साइज में, जो कि अच्छी चीज है। आपको और अलर्ट करेगा, फैट बर्निंग में भी हेल्प करती है जैसे कॉफी, क्योंकि इसमें कैफीन होता है। तीसरी चीज इस प्रोडक्ट की मेरे को सबसे अच्छी ये लगी है कि ये जो कॉफी है, कॉफी पाउडर है इनका, ये हॉट ब्रू कॉफी पाउडर नहीं है जैसे कि नॉर्मली नेस्ले या ब्रू कंपनी का अवेलेबल है मार्केट में, कॉमनली जो अवेलेबल है। ये है जहां पे जैसे आप देख सकते हैं कोल्ड ब्रू। कोल्ड ब्रू और हॉट ब्रू कॉफी में क्या डिफरेंस है मैं आपको ये बताता हूं। कोल्ड ब्रू और हॉट ब्रू कॉफी में डिफरेंस ये है कि जब हॉट ब्रू कॉफी को तैयार किया जाता है तो उसका एसिडिक लेवल बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि हीट ट्रीटमेंट हो रहा है। जब हम नॉर्मली घर पे चाय या कॉफी बनाते हैं तो उसको गर्म करते हैं, काफी देर तक बॉईल करते हैं, उस बॉइलिंग प्रोसेस को ब्रूइंग बोलते हैं, ठीक है। दूसरी चीज अगर मैं बात करूं कोल्ड ब्रू की, तो कोल्ड ब्रू में हीट ट्रीटमेंट नहीं होता है। आप क्या करते हैं कि एक कंटेनर है, उसमें सपोज फॉर एग्जांपल आपने दो सौ एम एल पानी लिया, उसमें आपने पचास ग्राम कॉफी डाली और उसको बारह से चौबीस घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर पे रख दिया। तो होता यह है कि जैसे रेफ्रिजरेटर का जो टेम्परेचर रहता है वो काफी कोल्ड होता है, और इस प्रोसेस के थ्रू जो बीन्स है कॉफी की, उनमें से उनके धीरे धीरे फ्लेवर और जो उसके इंग्रेडिएंट्स हैं, न्यूट्रिशनल वैल्यूज है, वो धीरे धीरे रिलीज होती है इस बारह से चौबीस घंटे में, जो कि एसिडिक लेवल को काफी दबा के रखती है। तो hot brew cold brew coffee में डिफरेंस ये है कि हॉट ब्रू कॉफी जो होती है वो एसिडिटी लेवल उसका ज्यादा रहता है, और कोल्ड ब्रू जो कॉफी होती है उसका एसिडिक लेवल कम रहता है। अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो आप कोल्ड ब्रू टी या कोल्ड ब्रू कॉफी पी सकते हैं, ना कि हॉट ब्रू टी या कॉफी। तीसरा जो इनका सबसे अच्छा प्रोडक्ट मेरे को खास करके, क्योंकि मैं चॉकलेट का काफी शौकीन हूं, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो हेल्दी lifestyle है इसमें शुगर नहीं लेना चाहिए बिल्कुल भी, और नॉर्मली भी शुगर नहीं लेना चाहिए।
तो बात करते हैं drinking coffee sorry drinking chocolate की। ये जो प्रोडक्ट है इसकी सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगी है वो है कि इन लोगों ने इसमें शुगर की जगह स्टीविया यूज किया है। जैसे कि यहाँ पे पैकेट पे मेंशन है, स्टीविया यूज किया है। स्टीविया एक नेचुरल प्लांट है जिसकी लीफ हंड्रेड टाइम्स ज्यादा स्वीट होती है एक नॉर्मल शुगर ग्रेनुलर से या नॉर्मल शुगर से। दूसरी चीज सबसे अच्छी मेरे को इसमें ये लगी कि इसमें भी इन लोगों ने कीटो फ्यूल ऐड किया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कीटो फ्यूल एक मिक्सचर है M C T oil and coconut oil का, और जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है उसमें इन लोगों ने यूज किया है डार्क रोस्ट कोका बीन्स, जो कि इसका फ्लेवर को और रिच कर देती है। काफी अच्छा लगा मेरे को ये जब मैंने ड्रिंक किया था। खास करके मैं आपको बताऊं तो आपको इसको बहुत अच्छे से अगर एंजॉय करना है तो आप इसमें हैवी व्हिपिंग क्रीम ऐड करिए अपने कप में, और ये पूरा इसकी एक जो सिंगल सर्विंग है उसको ऐड करके एंजॉय करिए, बहुत टेस्टी है सच में। तीसरा जो इनका प्रोडक्ट है वो है प्रोबायोटिक प्रोटीन, जो कि इनका आप यहाँ देख सकते हैं प्रोबायोटिक प्रोटीन। अब इसमें ये इंडिया का सच, सच बताऊं तो इंडिया और इंडिया के जो बाहर के प्रोटीन्स हैं उनके कंपैरिजन में सबसे बेस्ट क्वालिटी का प्रोटीन है, क्योंकि आपको कोई भी प्रोटीन कंपनी प्रोबायोटिक ऐड करके नहीं देती है। मैं अगर बात करूं प्रोबायोटिक की तो प्रोबायोटिक हेल्दी बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे इंटेस्टाइन में, खास करके स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। ये हमारे खाने को अच्छे से एब्जॉर्ब करने के लिए होते हैं, नेचुरली हमारे पेट में होते हैं। बैक्टीरिया में आपने बैड बैक्टीरिया सुना होगा, लेकिन ये जो बैक्टीरिया होते हैं प्रोबायोटिक, ये हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं। इस कंपनी ने इनके प्रोडक्ट में प्रोबायोटिक ऐड किए हुए हैं, जो कि अंदर जाएगा जब ये प्रोटीन आपके body में, तो नॉर्मली दूसरे प्रोटीन सपोज अगर अस्सी टू नब्बे परसेंट अगर एब्जॉर्ब हो रहे हैं तो ये प्रोडक्ट निन्यानवे परसेंट आपकी body में एब्जॉर्ब होने वाला है। अब इसकी बात करें तो इसमें पर जो सर्विंग साइज है इस प्रोडक्ट की, उसमें पच्चीस ग्राम्स आपको फैट मिल रहा है, जो कि हेल्दी फैट है, सैचुरेटेड फैट है। पंद्रह ग्राम प्रोटीन मिल रहा है, टू बिलियन प्रोबायोटिक्स मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी क्वांटिटी है। प्लस इसमें जीरो शुगर है।
इसका सर्विंग साइज जो है वो है ट्वेंटी टू, काफी अच्छा है। मैं इन सारे प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको मेरे इस स्क्रीन पे डिस्प्ले करके अभी बताऊंगा। आप चाहो तो कीटोफ्यूल डॉट कॉम पे जाके इन प्रोडक्ट्स को ले सकते हैं या न्यू लाइफ डॉट कॉम पे जाके चेक करके बाय कर सकते हैं। और अगर आप चाहो तो आप डायरेक्टली मुझे मेल कर सकते हैं या मेरे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, जहां पे आपको fifteen to twenty percent discount मिल जाएगा मेरे थ्रू। तो ये थे KETOFUEL के चार प्रोडक्ट्स जिनके बारे में मैंने आपको रिव्यू दिया। इनमें से हालांकि मैंने सिर्फ दो प्रोडक्ट अभी तक ट्राई किए हैं, एक है कॉफी और दूसरा है चॉकलेट। और मैंने अभी ऑर्डर किए हैं keto original and probiotic protein के भी, क्योंकि प्रोबायोटिक प्रोटीन मेरे को सच में बहुत अच्छा लगा है। क्योंकि कोई भी प्रोटीन पाउडर आपको एंजाइम्स और फ्लेवर तो दे देगा, लेकिन कोई भी प्रोटीन पाउडर आपको प्रोबायोटिक्स अपने प्रोडक्ट में डाल के नहीं देगा। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, जहां पे मैं हो सकता है एक और किसी प्रोडक्ट के बारे में जो Ketogenic lifestyle, paleo lifestyle या लो कार्ब lifestyle या हाई फैट प्रोटीन lifestyle या प्रोटीन फैट lifestyle, या सच बोलूं तो इन सबको साइड में करें कि हेल्दी lifestyle को अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड अगर कोई प्रोडक्ट है होगा मेरी नजर में, वैसे बहुत सारे हैं, मैं एक एक करके सबको रिव्यू आपके सामने रखूंगा, उनके बारे में बताऊंगा, उनके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताऊंगा और आप उनको कैसे ले सकते हैं उनके बारे में बताने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए thank you. तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए वीडियो को, इसको Share कीजिए अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, और प्लीज बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तो आप होंगे सबसे पहले जिनको मेरे वीडियो के अपडेट्स के बारे में मालूम पड़ेगा। तब तक thank you.